Hello everyone, my name is Yatisha और आज का चार्ट ऑफ द डे में हम सेलेक्ट किए हैं clean science technology. So clean science पहले जाने से पहले एक अ, एक केमिकल इंडस्ट्री में है जो एफएमसीजी केमिकल बनाते हैं, फार्मास्यूटिकल केमिकल बनाते हैं और फार्मा कंपनीज को केमिकल बेच देते हैं। और अ, आप फंडामेंटली देखा देखा जाए तो आप देख सकते हैं स्टॉक जो आईपीओ हुआ था लगभग 2021 पे, उसके बाद थोड़ा सा रन दिया है, उसके बाद अ, एक बड़ा डिप हुआ जो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 2022 से 2023 तक, सो ऑलमोस्ट ट्वेंटी सॉरी 2024 तक एक अ, बड़ा फॉल हुआ था। द मेन रीजन इज ये जो प्रोडक्ट बनाता है, जो केमिकल्स, जो इन लोगों का मोर जो कोर प्रोडक्ट जो है अ, जो केमिकल्स बनाते हैं, जो अ, थोड़ा सा मार्जिन प्रेशर में था, एक्सपोर्ट उतना नहीं हो रहा था और नया प्लेयर्स जो है मार्केट में वो एंटर कर रहे थे। सो दैट प्रेशर एक अ, इस एक कंपनी को हुआ था और ये आप देख सकते हैं इन लोगों का लास्ट स्पेशली एक लास्ट फोर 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 चार पाँच क्वार्टर से एक नेगेटिव सेल्स भी और ईपीएस ग्रोथ भी नेगेटिव हो रहा था। हाउएवर एक लास्ट क्वार्टर में एक पॉजिटिव साइन आया है which is double digit growth in terms of sales और ईपीएस दिख रहा है। और फंड होल्डिंग भी ठीक ठाक ही है, लास्ट चार पाँच क्वार्टर से देखा जाए तो स्टेडी है, so which is fine. But एक अ, अगले अर्निंग्स तक better to watch out and एक कॉन कॉल क्या आता है, जो मैनेजमेंट कमेंट्री क्या होता है जो फ्यूचर में, that is also very good sign देता है कि कंपनी का फ्यूचर क्या है। सो टेक्निकली देखा जाए तो एक वीकली चार्ट में तो एक आप देख सकते हैं एक बड़ा बेस बना है around the range, price range, ये जो सिक्सटीन हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड के आसपास एक ब्रेकआउट दिया था, उसके बाद स्टॉक फिर से कंसोलिडेशन में चला गया और अभी फ्लैट बेस में है। और आप देख सकते हैं एक टेक्निकली एक एक आप देख सकते हैं कप विद हैंडल फॉर्मेशन हो गया और उसके बाद स्टॉक थोड़ा फॉल हुआ अराउंड इट्स हंड्रेड डीएम टू हंड्रेड डीएमए के आसपास भी टेस्ट हुए किया। और आप देख सकते हैं कि डेली चार्ट में एक छोटा सा ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट दिया है, so downward sloping trend line breakout है। सो आई आई शो यू, एक छोटा सा ब्रेकआउट दिया है आज और आज का वॉल्यूम भी अ, बहुत अच्छा पॉजिटिव साइन में आया था। और एक्स- अ, एक और ऑल्सो एक नोटिस किए हैं जो आज जो आज का मार्केट में chemical stocks, agro chemical stocks और majority of the chemical stocks एक बहुत अच्छा रन दिया है आज। सो एक, एक वो ये भी रीजन हो सकता है कि आज का एक जो ब्रेकआउट दिया है, if it sustains that breakout, next leg of resistance जो है, जो इसका जो प्रीवियस अभी का 52 वीक हाई था, यही एक रेसिस्टेंस है शॉर्ट टर्म। अगर इसको भी ब्रेकआउट करता है तो stock might move in थोड़ा सा अप मूव दे सकता है। सो के अब स्टॉप लॉस के हिसाब से देखा जाए तो एक अपवर्ड स्लोपिंग ट्रेंड लाइन है जो लगभग ऑलमोस्ट लास्ट दो बार एक टेस्ट किया था वो ट्रेंड लाइन को और इसे क्लोजिंग बेसिस पे कनेक्ट किए है। तो एक स्टॉप लॉस थोड़ा सा फेवरेबल में है। अगर ये अगर ये ब्रेकआउट फेल जाता है तो we can exit from there right away और फिर से देख सकते हैं कि अगर फिर से ब्रेकआउट देता है। But as of now the stock is looking good. Volume भी आप देख सकते हैं कि लास्ट स्पेशली लास्ट टू तीन मंथ से बहुत अच्छा वॉल्यूम बिल्डअप हो रहा है, जो नेगेटिव वॉल्यूम थोड़ा कम आया है। So let's see how it goes. ऐसी वीडियो के लिए देखते रहिए हमारा marketsmith page. Thank you.